तो हे गाइज वेलकम बैक टो ओर यूटूब चैनल तो आज फिर आगे एक नई वीडियो के साथ तो आज हम बनाएंगे एक एक एफ्लेट से से एफलेड के सर्किट से हम कंपोनेंट लेंगे और एंप्लिफायर बनेंगे और यह बहुत ही पाउरफुल एंप्लिफायर है तो मैं इसे चला कर देखा जैता हूं यह ऑक्स लगा जी और गाना चालू कर जेते हैं तो कैसे लगे इसके साउंड अच्छी लगे होते हैं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बल आइकोन दबना ना भूलिए तो चलिए इसकी मेकिंग की तरफ सबसे पहले हम लेंगे का सर्किट और जो सर्किट में जो ट्रांजिस्टर होता है वह हमें निकालना है और सब्सक्राइब के साथ साथ आपको एक कैपसिटर भी निकाल लेना है तो यह दिखिए मैंने कैपसिटर को निकाल लिया और ट्रांजिस्टर को भी निकाल लिया यह 4202BD यह इसका ट्रांजिस्टर का नाम है तो सबसे बहले ट्रांजिस्टर को हीट सिंग पे लागा दिजे कि ट्रांजिस्टर हीट होता है तो मोस्ट इंपर्टौन हीट सिंग पर लगा देना और हमें लेंगे एक 100 ओम का रेजिस्टर मेरे पास अवेलेबल ने था तो मैंने 300 ओम को परलर में लगा दिया है तो आपको 100 ओम लेना है तो वो हमें रेजिस्टर पहली और दूसरी लेग में सोल्डर कर देना है अब हम कैपिसिटर लेंगे और कैपिसिटर का पॉजिटिव ट्रांजिस्टर के पहली लेग में सोल्डर कर देना है तो यह सोल्डर कर देते हैं यह हो गया सोल्डर अब हम लेंगे आउक्स के बल अब यह मोन ओडियो है इसलिए आपको हमें मतलब कौन से दो यूज़ करना है ग्राउंड, ब्लैक वाला और यहां में रेड यूज़ कर रहा हूँ तो ग्राउंड को हमें मतलब ब्लैक वाली वायर को हमें ट्रांजिस्टर के तीसरी लेग पे सोल्डर कर देना है और रेड वाली वायर को कैपेसिटर के निगेटिव पर सोल्डर कर देना है तो यह हमारा सोल्डर हो चुका है तो अब हम आते हैं स्पीकर की तरफ मैं अब 3 वैट 4 ओम्स का स्पीकर यूज़ कर रहा हूँ स्पीकर की एक टर्मिनल को हमें ट्रांजिस्टर की मीड वाली लेग में सोल्डर कर देना है और हो गया अब बस बैटरी कर देनी है तो बैटरी करिये लिए हम मैंने 3.7 वल्ट की यूजच की ऐा बैटरी तो बैटरी का पॉजिट्व स्पीकर की एक टर्मिनल को और बैटरी का निगेटिव ग्राउड में सॉल्डर कर देना है क्राउड पर सॉल्डर करते ही हमारा amplifier एकदम complete हो जाता है और मैं फिर बता रहा हूँ अगर चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब क्योंकि आपको इस चैनल पर बहुत सारे amplifier की वीडियो देखने को मिल जाएंगे तो मैं ऐसे वीडियो दालता होंगा आप देखना जरूर लाइक करना तो चलिए अब amplifier को चेक करते हैं तो यहाँ पर हमारा amplifier एकदम perfectly वर्क कर रहा है तो आप भी इसे घर पर ज़रूर बनना और वीडियो को लाइक करना तो चलिए मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए